पढ़ाई बहुत कर चुके, चलो अब कुछ खेलें।
हाँ ये सही रहेगा।
चलो अंताक्षरी खेलें।
गीतों की अंताक्षरी?
मैं शुरू करती हूँ।
नहीं, गीतों की नहीं, जानवरों की अंताक्षरी खेलते हैं।
हाँ हाँ ये भी सही रहेगा।
चलो मैं शुरू करती हूँ।
नहीं, मैं शुरू करूँगा।
अच्छा ठीक है।
मैं माँ से बोलता हूँ। मेढक,
का कबूतर,
र से रीछ।
छिपकली।
लंगूर।
रेशम का कीड़ा।
नहीं, ये नहीं होता।
अरे नहीं नहीं सही है। चलो आगे बोलो तुम लोग।
ऐसे तो फिर अमरूद का भी कीड़ा हो सकता है।
और भिंडी का भी कीड़ा।
हाँ क्यों नहीं?
क्यों, कीड़ों का भी तो कोई संसार होता है।
वो लोग भी तो जानवर हैं।
ये कोई बात नहीं हुई।
ये नहीं चलेगा।
नहीं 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 चलेगा।
क्यों नहीं चलेगा, जाओ हम नहीं
नहीं चलेगा।
नहीं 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 जाओ हम भी नहीं
खेलेंगे, जाओ।
ये भी
नहीं, ये कुछ नहीं
खेलेंगे।
कोई बात नहीं होता।
होता।
नहीं
नहीं,
नहीं, ये
नहीं नहीं
ऐसा नहीं।
चीटिंग है।
क्या बात है
नहीं नहीं नहीं।
नहीं, गलत।
बच्चों, आप लोग इतना क्यों लड़ झगड़ रहे हैं? क्या बात हो गई?
भैया जी, क्या कीड़ों का, क्या कीड़े भी जानवर होते हैं?
हाँ, कीड़े भी जानवर होते हैं।
क्या कीड़ों का भी कोई संसार होता है?
हाँ, कीड़ों की भी अपनी दुनिया होती है।
भैया जी, आप हमें कीड़ों के बारे में बताइए।
भैया जी आप सिर्फ़ कीड़ों के ही नहीं हमें सभी जानवरों के बारे में बताइए।
तो बच्चों, जानवरों को हम दो समूहों में बांटते हैं, कशेरुकी और अकशेरुकी। कशेरुकी जंतु वे होते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है और अकशेरुकी जंतु वे होते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती। अब हम अकशेरुकी जंतुओं के बारे में जानते हैं। ये चित्र आपको किसका दिखाई पड़ रहा है?
अमीबा।
अमीबा का।
अमीबा। आपको मैं बताता हूं, अमीबा एक ऐसा जंतु है जो कि एक कोशिकी होता है और साथ ही साथ ये दुनिया का सबसे सरलतम जीव होता है जो कि पानी में पाया जाता है। ये बता सक बता सकते हो बच्चों?
हाँ, ये पैरामीशियम है।
क्या तुम इसका समूह बता सकते हो? शिवम
भैया जी मुझे पता है।
बताइए। शेफाली?
प्रोटोजोआ।
बिल्कुल सही। पैरामीशियम भी प्रोटोजोआ में आता है और इसको हम एक कोशिकी, ये एक कोशिकी तो बच्चों नहीं होता, ये बहुकोशिकी होता है, लेकिन इसे भी हम प्रोटोजोआ में रखते हैं। क्या आप लोग ये बता सकते हैं कि ये कौन है?
हाँ, ये
हाँ।
हाँ ये साइकॉन होता है।
साइकन है।
साइकान। बच्चों, आप लोग ध्यान से देखिए, इसके आसपास आपको इसके शरीर में कुछ छेद दिखाई पड़ रहे हैं।
हाँ भैया
हाँ
हाँ भैया जी।
जी।
तो बच्चों, जिन जंतुओं का शरीर छेद युक्त होता है, यानी कि जिनमें छेद पाए जाते हैं, ऐसे जंतु समुद्र में चट्टानों से चिपके हुए पाए जाते हैं और इनको हम पोरीफेरा समूह में रखते हैं। ठीक है?
ठीक भैया।
और इसी तरह देखिए बच्चों, ये आप लोग तो जानते ही होंगे ये किस, ये आपको क्या दिखाई पड़ रहा है?
जेलीफिश।
जेलीफिश।
जेलीफिश। तो आप बता सकते हैं इसे किस समूह में रखते हैं?
हम्म, नहीं भैया जी।
आपको मैं बताऊँगा, जेलीफिश को हम सीलेंट्रेटा समूह में रखते हैं। जेलीफिश जैसे कि आप देखते हैं, जेलीफिश के साथ ही साथ एक और जंतु है। बताओ बच्चों ये क्या है?
हाइड्रा।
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 इसमें आपको कुछ खास दिखाई पड़ रहा है बच्चों?
हाँ भैया जी इसमें ये कांटे जैसे क्या लगे हैं भैया जी?
क्या खास है? बिल्कुल, ये इसको भी हम सीलेंट्रेटा समूह में रखते हैं। जो जंतु सीलेंट्रेटा समूह में आते हैं उनमें कांटे पाए जाते हैं। कांटे कहें या कह सकते हैं कि उनमें दंश होते हैं, जैसे कि इसमें आपको दिखाई पड़ रहा है। और साथ ही साथ इनमें एक केंद्रीय देह गुहा भी पाई जाती है। अच्छा, इसको आप बताइए कि ये आखिर क्या है?
टेपवर्म।
टेपवर्म का कोई हिंदी में नाम जानता है?
नहीं भैया
नहीं भैया जी।
बच्चों, टेपवर्म को हम हिंदी में फीताकृमि भी बोलते हैं। और क्या बता सकते हो कि इसे फीताकृमि क्यों कहा जाता है?
जी भैया जी।
हाँ बताएँ शेफाली।
क्योंकि ये बहुत पतला सा होता है और बहुत लंबा भी, फीते जैसा।
बिल्कुल, और साथ ही इसमें पट्टियाँ पाई जाती हैं, फीते जैसी पट्टियाँ जो कि आप लोग इसके शरीर में देख रहे हैं, इसीलिए इसको फीताकृमि बोलते हैं। और इसको हम रखते हैं प्लेटी हेलमिन्थीस समूह में। एक और समूह है, इस जंतु को देखकर तो आप जान ही गए होंगे,
हम्म।
बताएँ ये क्या है?
एस्केरिस।
एस्केरिस, बिल्कुल सही। और ये बच्चों आप बता सकते हैं कि एस्केरिस की खास बात क्या होती है, क्या आप जानते हैं?
नहीं भैया
एस्केरिस एक परजीवी होता है और परजीवी उन्हें कहते हैं जो कि अपने भोजन के लिए दूसरे जंतुओं पर निर्भर करते हैं और इनको हम नीमेटोडा समूह में रखते हैं। ये तो आपको
भैया जी मैं बताऊँ?
भैया जी
आ, शुभी तुम बताओ।
भैया जी ये केचुआ है।
बिल्कुल सही। क्या कोई बता सकता है कि केचुए के शरीर की खास बात क्या होती है?
जी भैया जी, वो बहुत चिपचिपा होता है और ज़मीन के अंदर रहता है।
बताओ शेफाली। बिल्कुल सही, वो जमीन के अंदर रहता है। और ऐसे जंतु जो कि जमीन के अंदर रहते हैं और खास तौर से अगर हम केचुआ देखें तो इनका शरीर कई खंडों में बटा रहता है और इनके समूह को हम एनिलिडा के नाम से जानते हैं, यानी कि वो जंतु जो एनिलिडा में आते हैं उनका उदाहरण है केचुआ। ठीक है। अच्छा बच्चों ये बताइए, बिल्कुल ये तो आप लोगों ने अपने आसपास बहुत देखा होगा।
हाँ
हाँ भैया जी।
जी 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 भैया।
अच्छा शिवम आप बताइए ये क्या है?
ये घोंघा है।
क्या आप ये बता सकते हैं कि जो घोंघा है ये एक जंतु है या इसके अंदर भी कोई जंतु रहता है?
इसके अंदर भी रहता है।
बिल्कुल, घोंघा जो है ये एक कवच है, इसका जो आप बाहरी हिस्सा देख रहे हैं बच्चों, ये एक कठोर कवच होता है और इसके अंदर जो जंतु रहता है वो वास्तव में घोंघा होता है। और ऐसे जंतुओं को हम जिस समूह में रखते हैं उसका नाम है मोलस्का। क्या नाम है बताइए?
मोलस्का।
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 मोलस्का, बिल्कुल सही।
और साथ ही साथ इसका समूह आपको बताना है। पहले ये है क्या ये बताइए।
सीपी।
सीपी।
सीपी, और इसका समूह क्या होगा?
मोलस्का।
मोलस्का।
बिल्कुल सही। शिवम, आपने कैसे पहचाना ये बताइए।
क्योंकि आपने इसके पहले भी बताया था घोंघा।
हाँ, और शिवम ने जिस तरह से पहचाना, मैं बताऊं आप लोगों को, क्योंकि घोंघे के ऊपर भी कवच था और सीपी के ऊपर भी कवच है।
सीपी के ऊपर भी कवच है।
तो देखा आपने कि अगर हम किसी समूह के एक जंतु के बारे में जान लें तो दूसरे के बारे में जानना भी आसान हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से घोंघा और सीपी इन दोनों को हम मोलस्का समूह में रखते हैं, ठीक।
जी। जी।
ये तो बिल्कुल आप लोगों को बताना ही पड़ेगा।
ये तो केकड़ा है।
हाँ ये तो केकड़ा है।
हम्म, आपने देखा शुभी, क्या है ये?
जी भैया जी। केकड़ा।
केकड़े को हम किस समूह में रख सकते हैं?
हम्म,
नहीं याद आया, चलिए मैं बताता हूं।
भैया जी मैं बताऊं?
हाँ बताओ।
आर्थ्रोपोडा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हम केकड़े को आर्थ्रोपोडा समूह में रखते हैं। और ऐसे जंतु जिनको आर्थ्रोपोडा समूह में रखते हैं उनकी खास बात जानते हैं?
नहीं भैया जी।
मैं बताता हूं उनकी खास बात क्या है।
नहीं भैया जी।
ऐसे जंतु जिनमें छह टांगे पाई जाती हैं और साथ ही साथ इनमें कुछ ऐसे शरीर के भाग होते हैं जो कि जुड़े हुए रहते हैं, यानी कि संधि युक्त उपांग उन्हें कहा जाता है। और ऐसे जंतुओं को हम आर्थ्रोपोडा के नाम से जानते हैं या उन्हें आर्थ्रोपोडा के समूह में हम रखते हैं। और एक और खास बात आर्थ्रोपोडा के बारे में वो ये है कि आर्थ्रोपोडा एक ऐसा समूह है जिसके जंतु बहुत ज्यादा संख्या में आपके आसपास पाए जाते हैं। कोई दूसरा उदाहरण आप सोच सकते हैं आर्थ्रोपोडा का? बताइए।
नहीं भैया जी।
नहीं भैया जी।
मक्खी तो आप सबने देखी ही होगी।
जी भैया जी।
हाँ भैया जी।
बिल्कुल, मक्खी को भी हम आर्थ्रोपोडा के समूह में रखते हैं। और अब ये बताइए क्या आपको दिख रहा है?
ये
ये तारा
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 मछली है।
मछली।
मछली है।
इसकी खास बात बताइए, आप बताइए दिव्या।
अरे इसके तो पांच टांगे हैं क्या?
बिल्कुल सही। और कोई दूसरी खास बात?
हाँ ये तो तारे जैसे।
और ये तो तारे जैसी है।
तारे जैसी है, इसीलिए इसका नाम है तारा मछली। और ये समुद्र में पाई जाती है, ठीक है। और साथ ही साथ बच्चों, इसके जो शरीर है, इसके पांच भाग के साथ ही साथ इसके इसके शरीर में कांटे भी पाए जाते हैं, जो कि इसकी खास बात है। तो देखा, इस तरह आपने हमारे जो नौ समूह हैं उनके बारे में जाना। और ये सभी आप बताइए किस खास समूह में आते हैं, कशेरुकी या अकशेरुकी?
ये सभी अकशेरुकी समूह में आते हैं।
बताइए। बिल्कुल सही, दिव्या ने बिल्कुल सही बताया। आप बताइए शिवम, क्यों इन्हें अकशेरुकी समूह में <clears throat> इन्हें क्यों अकशेरुकी समूह में रखते हैं?
क्योंकि इनकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती।
बिल्कुल सही। तो अब आप मुझे ये बताइए कि फिर कशेरुकी समूह के जंतुओं को आपने कहीं अपने आसपास देखा है?
जी भैया जी।
जैसे?
कुत्ता, बिल्ली, हाथी।
गाय।
बिल्कुल सही, शेफाली और शिवम ने बिल्कुल सही बताया। हमारे आसपास ऐसे जंतु जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, उन्हें हम कशेरुकी समूह में रखते हैं। क्या बच्चों आप सभी जानते हैं कि इस संसार में इस तरह के इस तरह के जंतुओं की लगभग 18 लाख प्रजातियाँ हैं?
भैया जी ये इतने ज़्यादा है तो इनको याद रखना कितना मुश्किल होता होगा।
बिल्कुल, ये सवाल आपने बहुत अच्छा उठाया शुभी। बच्चों, बिल्कुल सही बात है कि अगर 18 लाख जंतु हैं और उनकी जातियाँ हैं तो उनका नाम याद रखना और उनके लक्षणों को याद रखना तो बहुत मुश्किल होता होगा।
हाँ भैया जी।
लेकिन हम ऐसा कर पाते हैं और उसके लिए एक विधि है वर्गीकरण की।
वर्गीकरण?
वर्गीकरण?
ये क्या होता है भैया जी?
भैया जी ये क्या होता है?
बिल्कुल, वर्गीकरण के बारे में बताऊँगा। बच्चों, जैसे आप इस तरीके, इस चीज को ऐसे समझिए कि जब जंतुओं को उनके लक्षणों के आधार पर हम किसी खास समूह में रखते हैं तो इस विधि को हम वर्गीकरण कहते हैं। यानी कि ऐसे जंतु जिनके लक्षण समान हैं उनको हम एक जंतु में रखते हैं और ऐसे जंतु जिनके लक्षण आपस में मिलते हैं उनको हम दूसरे समूह में रखते हैं। और इसका एक सबसे बड़ा फायदा बच्चों आप जानते हैं क्या होता है? वो ये है कि अगर आप किसी एक समूह के लक्षणों का अध्ययन कर लेते हैं तो आप उस समूह के दूसरे जंतुओं के बारे में भी अपने आप ही जान जाते हैं।
अच्छा भैया जी, इसका ये मतलब है कि हम एक समूह के किसी भी जंतु के बारे में जानकर उन समूह के सारे जंतुओं के बारे में जान जाएँगे।
भैया जी।
बिल्कुल शेफाली, तुमने एकदम सही कहा। और इसका उदाहरण हम ऐसे ले सकते हैं, जैसे कि आप जानते हैं कि पक्षी वर्ग में तो बहुत सारे पक्षी आते हैं, लेकिन लेकिन अगर हम पक्षी वर्ग के लक्षणों को पढ़ लें तो उस समूह के सारे लक्षण, उनका आवास, उनका स्वभाव, वो किस तरह का खाना खाते हैं, उनका शरीर कैसा है, इन सभी लक्षणों के बारे में जान जाते हैं।
जी भैया जी।
और ये सभी लक्षण सभी पक्षियों के लिए एक ही होते हैं।
अच्छा भैया जी।
तो ये बात आपको समझ में आई?
जी भैया जी।
भैया जी।
इस तरीके से हम अपने आसपास के जंतुओं को समूहों में बांटते हैं और साथ ही साथ इनको बड़ी ही आसानी से हम याद भी रख सकते हैं। लेकिन बच्चों, आप इतनी आसानी से बच नहीं सकते। मुझे, मैंने आपको इतनी देर सब बताया है ना, अब मुझे आपसे कुछ सवालों को पूछना है जिससे कि मैं जानूं कि आपने कुछ सीखा या नहीं सीखा।
जी भैया जी। जी भैया जी।
जी भैया जी।
तो सबसे पहले शिवम, आप ये बताइए, अमीबा को हम किस समूह में रखते हैं?
प्रोटोजोआ।
बिल्कुल सही, यानी अभी तक आपको याद है।
हम्म भैया जी।
और अच्छा, आप ये बताइए दिव्या, कि जो कॉकरोच है उसे हम किस समूह में रखते हैं?
आर्थ्रोपोडा।
बिल्कुल सही। अच्छा आप बताइए शुभी कि हम केचुए को किस समूह में रखते हैं?
भैया जी मुझे याद नहीं।
तुम्हारा ध्यान अंताक्षरी में था। केचुए को हम शुभी एनिलिडा समूह में रखते हैं, यानी कि ऐसे जंतु जो कि केचुए की तरह दिखते हैं उन्हें हम उन्हें हम एनिलिडा समूह में रखते हैं। और अब बारी है किसकी? शेफाली की, कि अगर हम मोलस्का समूह में किस किस जंतुओं को रखा जा सकता है?
भैया जी सीप और घोंघा को।
और ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप लोगों ने ये सीखा। लेकिन एक बात ये बताइए बच्चों कि जो जानकारी अभी आपको हुई है, इस जानकारी से आपको एक सबसे बड़ा फायदा क्या मिलेगा?
भैया जी मैं बताऊं कि हम लोग अगली बार से कभी भी अंताक्षरी खेलते समय झगड़ेंगे नहीं।
बताइए। बिल्कुल सही। और आप सभी को ये प्रॉमिस करना होगा कि आप अगली बार से जब अंताक्षरी खेलेंगे, और वो भी जानवरों के नाम की, तो आप आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे।
जी भैया।
ठीक है?
जी भैया जी।
जी भैया।